हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है NCERT आधारित science के क्वेश्चन और आंसर का सेट नंबर 10, जिसमें हम सब देखेंगे क्वेश्चन नंबर 91 से लेकर के 100 तक। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, पर इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आज हम सब NCERT का 100 क्वेश्चन पूरा कर लेंगे और ऐसे ही आगे करते ही रहेंगे ताकि आपका एक भी science का क्वेश्चन छूटे नहीं। 91 नंबर क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। 91 नंबर क्वेश्चन है, भोजन का निर्माण करने के कारण किसे कोशिका की रसोई कहा गया है? ये पौधे की बात हो रही है, तो इसका आंसर होगा हरित लवक। अब हरित लवक को समझेंगे, उसके बाद वर्णी लवक को समझेंगे और अवर्णिक लवक के बारे में अभी हम सब जानेंगे। चलिए देखते हैं कि पत्ते हरे क्यों होते हैं, फल और फूल खूबसूरत क्यों होता है और जड़ में कोई कलर क्यों नहीं होता है। तो सबसे पहले हरित लवक क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। यह पत्तियों एवं हरे तने में पाए जाने वाला हरे रंग का लवक है जिसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। आप सबको पता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से ही पौधे अपना भोजन का निर्माण करते हैं। तो पत्ती में क्या रहता है? हरित लवक, इसलिए वो हरा होता है। आते हैं नीचे वाले में, पौधे में रंगीन भागों का होने के कारण वर्णी लवक है, यह फल फूल रंगीन पत्तियों में होता है। अब पौधे में के जो पौधे का जो कलरफुल एरिया है, यानी पौधे का रंगीन भाग है, उसमें क्या होता है? वर्णी लवक, इसलिए फल और फूल कैसा होता है? कलरफुल होता है, बहुत ही खूबसूरत होता है, क्योंकि उसमें है वर्णी लवक। हरे पौधे में है हरित लवक, फूल और फल में है वर्णी लवक, इसलिए वो खूबसूरत होते हैं। और थर्ड नंबर है, पौधे का वह भाग जो रंगहीन हो, जिसमें कलर हो ही ना, वो उसमें क्या रहता है? अवर्णी लवक होता है, जैसे जड़ और तना। जड़ में कोई भी कलर नहीं होता है तो जड़ में अवर्णी लवक है। तो ये तीन फैक्ट्स आप समझ गए होंगे। 92 नंबर क्वेश्चन है, किसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? आपके आंसर हो जाएंगे राइबोसोम। अब क्यों कहा जाता है प्रोटीन की फैक्ट्री? क्योंकि यह प्रोटीन के संश्लेषण में सहायक है। यह आरएनए एवं प्रोटीन के बने होते हैं। राइबोसोम में 70S और 80S दोनों होता है। एस से क्या होता है? स्वेडबर्ग यूनिट इसको बोलते हैं। तो ये तीन फैक्ट्स आप राइबोसोम से याद रखेंगे। राइबोसोम को प्रोटीन का फैक्ट्री कहा जाता है क्योंकि ये प्रोटीन को संश्लेषित करता है। दूसरा, यह आरएनए एवं प्रोटीन के बने होते हैं और इसमें 70S और 80S दोनों होता है। बस इतना आपको याद रखना है। 93 नंबर क्वेश्चन है, किसे कोशिका की आत्मघाती थैली कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा लयनकाय या लाइसोसोम। अब इसके बारे में जान लेते हैं। यदि किसी दुर्घटनावश लाइसोसोम फट जाता है तो यह स्वयं ही कोशिका का पाचन कर देता है, इस कारण इसे कोशिका की आत्मघाती थैली कहते हैं। अब इसका एक्चुअल में कार्य क्या है? तो यह अपशिष्ट पदार्थ, बाहरी पदार्थ जैसे जीवाणुओं, भोजन के कणों, मृत या पुराने कोशिकांग आदि का पाचन करता है। लाइसोसोम हाइड्रोलिटिक एंजाइम से भरी एक थैली होती है। यह अंतर कोशिकाएं पाचन में सहायक होता है। और इसकी खोज किसने की थी? 1955 में क्रिश्चियन डी डूबे द्वारा किया गया था। खोज भी काफी बार पूछ लिया जाता है। तो लाइसोसोम अगर आपके अंदर फट जाए तो वो आपकी कोशिका को ही खाने लगता है, इसलिए बोलने इसको बोला जाता है कोशिका की आत्मघाती थैली। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, कोशिका की आत्मघाती थैली किसे कहा जाता है? तो लाइसोसोम को कहा जाता है। इसका कार्य देख लिए, अपशिष्ट पदार्थ, बाहरी पदार्थ, जीवाणु, भोजन के कण, मृत या पुराने कोशिकांग आदि का पाचन करता है। और इसका खोज कौन किया था? 1955 में क्रिश्चियन डी डूबे द्वारा किया गया था। 94 नंबर क्वेश्चन है, लाल रुधिर कोशिकाएं आरबीसी या इरिथ्रोसाइट का लाल रंग होने का कारण क्या है? यानी ब्लड के बारे में बात हो रही है, तो इसका आंसर हो जाएगा हीमोग्लोबिन नामक लोहयुक्त लाल श्वसन वर्णक के कारण ब्लड कैसा होता है? लाल होता है। तो हीमोग्लोबिन के कारण ब्लड जो है वो लाल होता है। चलिए लाल रुधिर कोशिकाएं के बारे में जानते हैं, यानी आरबीसी के बारे में जानते हैं। लाल रुधिर कोशिकाओं की संख्या स्वस्थ व्यक्ति में 50 से लेकर के 44 लाख प्रति एमएम क्यूब होता है। परिपक्व आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है, मतलब जो स्टेबल हो जाए। आकृति कैसा होता है? उभायवतल होता है। पलिहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। डायरेक्ट क्वेश्चन ये सब आता है, ठीक है। आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाएगा? पलिहा को कहा जाता है, क्योंकि इसका विनाश यही होता है। दूसरी बात, लाल रुधिर कोशिका का निर्माण वयस्क में अस्थि मज्जा बोन मैरो में होता है तथा इसका जीवन काल 20 से लेकर के 120 दिनों तक होता है। अगर लाल रुधिर कोशिकाओं के बारे में, आरबीसी के बारे में आपसे प्रश्न पूछा जाए तो ये 3 4 5 फैक्ट्स अगर आप याद रखेंगे तो आप आसानी से टैकल कर लेंगे। बोन मैरो हड्डी के अंदर होता है, ठीक है, कभी इसके बारे में भी हम बात करेंगे NCERT सीरीज में ही। तो 94 क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से आप याद कर लेंगे। चलिए आरबीसी के बाद देखते हैं डब्ल्यूबीसी यानी श्वेत रुधिर कोशिकाएं। 95 नंबर क्वेश्चन है, श्वेत रुधिर कोशिकाएं या ल्यूकोसाइट का जीवन काल कितने दिनों का होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 2 से 7 दिन। एक स्वस्थ व्यक्ति में डब्ल्यूबीसी यानी श्वेत रुधिर कोशिकाएं की संख्या 6000 से 8000 प्रति एमएम क्यूब होती है। यह केंद्रक युक्त रंगहीन कोशिकाएं हैं, यहाँ पे रंगीन लिखा गया, रंगहीन होगा, ठीक है, मतलब कलरलेस, कलर नहीं रहता है उसमें, जो रोगों से लड़ने में सहायता प्रदान करता है। यह दो प्रकार का होता है, पहला कणिकाणु और दूसरा कणिका विहीन। कणिकाणु के कुछ एग्जाम्पल देख लें, जैसे न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल एवं बासोफिल। दूसरा है कणिका विहीन, जैसे मोनोसाइट एवं लिम्फोसाइट। तो बस आपको एक दो फैक्ट्स इसमें भी याद रखना है कि डब्ल्यूबीसी क्या करता है, तो रोगों से लड़ने में सहायता करता है। एक ये अच्छा पॉइंट है इसका। और कितने दिनों का जीवन काल होता है? दो से सात दिनों का। बस इतना आपको इंपॉर्टेंट है इसमें, ये याद रखना है। और ये रंगहीन होता है, ना कि रंगीन। यहाँ पे रंगीन लिखा गया है, इसको काट देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 96 नंबर, किसे कोशिका का ट्रैफिक पुलिसमैन कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा गाल्जी उपकरण। अब यह क्या है? तो यह अंतःप्रद्रव्यी जालिका द्वारा संश्लेषित पदार्थों को पैक करके कोशिका के अंदर या बाहर विभिन्न क्षेत्र में भेजकर पदार्थों के परिवहन को सुगम बनाता है। मतलब ये एक रास्ता दिखाता है कोशिका के अंदर, ठीक है। इसका कार्य क्या है? तो इसका कार्य है जटिल शकरा, शकरा मतलब शुगर होता है, मैं काफी बार बोल चुका हूं। जटिल शकरा का निर्माण, हार्मोन्स का भी निर्माण, गोंद, रेजिन का स्रावन, आयनों का अवशोषण, प्राथमिक लाइसोसोम का निर्माण और शुक्राणु के अग्रपिंड का निर्माण इत्यादि करता है। इतना आपको याद रखना है। किसे कोशिका का ट्रैफिक पुलिस कहा गया है? तो गाल्जी उपकरण। ये कोशिका के अंदर सब कुछ को भेज सकता है, इसलिए इसको ट्रैफिक पुलिस कहा गया है। इससे आप याद कर लेंगे। इसका कार्य जरूर याद रखेंगे कि यह हार्मोन के निर्माण में सहायक है, जटिल शुगर के निर्माण में सहायक है, शकरा जिसको बोलते हैं, गोंद, रेजिन का स्रावन, आयनों का अवशोषण इत्यादि में ये सहायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 नंबर, पालक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? पालक साग आप सभी जानते होंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑक्जेलिक अम्ल। चलिए पालक के अलावा भी कुछ जान लेते हैं क्योंकि काफी बार एग्जाम में पूछता है। तो सिरका में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल। चींटी का डंक में कौन सा अम्ल होता है? फार्मिक अम्ल। उसके बाद है नींबू संतरा, इसमें कौन सा अम्ल होता है? सिट्रिक अम्ल। दही में होता है लैक्टिक अम्ल। आंवला और सिट्रिक फल में होता है स्कर्बिक अम्ल, इसमें विटामिन सी बहुत होता है आंवला में सबसे ज्यादा। इमली, अंगूर और कच्चे आम में टार्टरिक अम्ल होता है। तो इतने अम्ल काफी बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, तो आपको फैक्ट्स भी कुछ याद रखना है, सिर्फ कॉन्सेप्ट ही नहीं पढ़ना है हम सबको। मेरा मकसद इस NCERT सीरीज शुरू करने का है कि science में जो भी प्रश्न आपके आएंगे वो आपका बनना चाहिए। तो ये पूछता है, इसलिए मैं आपको बता दिया। बहुत बार बीपीएससी में पूछ देगा कि चार ऑप्शन दे देगा और चार इधर भी दे देगा और बोल देगा मिलाने, तो आपको सारा याद रहना चाहिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। चलिए 98 नंबर है, विद्युत जनित्र यानी इलेक्ट्रिक जनरेटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा विद्युत चुंबकीय प्रेरण। अब तो काफी ये प्रचलित में है, उस जनरेटर से, डीजल वाले जनरेटर से ज्यादा ये प्रचलन में है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब इसमें ये क्वेश्चन आ सकता है कि इलेक्ट्रिक जनरेटर जो है किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है? तो यह यंत्र यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। अब ये क्या करता है? तो प्रत्यावर्ती धारा यानी अल्टरनेटिंग करंट उत्पन्न करने वाले जनित्र को प्रत्यावर्ती धारा जनित्र कहते हैं। इसमें कौन सा करंट उत्पन्न होता है? तो अल्टरनेटिव करंट यानी एसी करंट इसमें उत्पन्न होता है। तो बस इतना याद रखना है। नेक्स्ट है 99 नंबर, विद्युत मोटर किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। विद्युत मोटर तो सबके घर में होगा और सबके फैन वगैरह में लगा रहता है। तो विद्युत मोटर का उपयोग बिजली के उपकरण, जल पंप, आटा चक्की, बड़ी बड़ी मशीनें, विद्युत पंखे आदि को चलाने में किया जाता है। विद्युत मोटर भी विद्युत चुंबकीय प्रभाव के सिद्धांत पर कार्य करता है। बस आपको दो तीन इसमें फैक्ट्स याद रखना है। कार तो आप ऐसे भी बता देंगे क्योंकि आपका पंखा कैसे चल रहा है, विद्युत मोटर से चलता है। आ, उसके बाद आपका इन्वर्टर वगैरह, फिर बड़ी बड़ी मशीन, ये किससे चलती है, विद्युत मोटर से चलती है। मेन इसमें जो क्वेश्चन आता है कि विद्युत मोटर किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है, तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। दूसरी बात, विद्युत मोटर भी किस सिद्धांत पर कार्य करता है, विद्युत चुंबकीय प्रभाव के सिद्धांत पर कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, तो एक अचीवमेंट हम सब कर लिए कि सौ क्वेश्चन NCERT का कंप्लीट कर लेंगे। मूल राशियों की संख्या कितनी है, नाम बताइए, तो इसका आंसर हो जाएगा सात। सातों का नाम और उसका जो मात्रक है उसको आप याद रखना है। पहला हो गया लंबाई, लंबाई का मात्रक मीटर। दूसरा है द्रव्यमान केजी यानी किलोग्राम। तीसरा समय सेकेंड। चौथा विद्युत धारा एम्पियर। पांचवा है ताप केल्विन। छठा है ज्योति तीव्रता कैंडेला। और सातवां है पदार्थ की मात्रा मोल। काफी बार मैच करने दे देगा आपको बड़े एग्जामों में भी, तो ये सातों आपको याद रखना है। तो हम सब NCERT का 100 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए, जो कि एक हम सब के लिए अचीवमेंट है। अगर आप अभी तक किए हैं तो बहुत अच्छी बात है। और आगे हम सब डेली 10 क्वेश्चन करते ही रहते हैं। और इसका वीडियो सिर्फ मैं संडे को नहीं लाऊंगा क्योंकि उस दिन मैं टेस्ट लेता हूं। बाकी मैं कोशिश करता हूं कि छः का छः दिन आपको ये वाला वीडियो मिले। दूसरी बात, अगर ज्योग्राफी का भी NCERT का इस प्रकार का सीरीज आप सब चाहते हैं सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक, तो कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो पे, मैं उसके बाद सोचूंगा कुछ, ठीक है। तो हंड्रेड क्वेश्चन NCERT कंप्लीट, थोड़ा बहुत ठीक लग रहा है। चलिए जल्दी मिलते हैं सेट नंबर इलेवन में। तब तक वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक कर लीजिएगा। Thank you so much, bye bye and take care.